This is professor M H और आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Advanced Cost Accounting जनवरी 2020 में question पूछा गया था, MCOM के question पेपर में Responsibility Accounting से आया था, जिसमें निकालना था calculation of ROI and RI. ROI का मतलब होता है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, RI का मतलब होता है रेसिडुअल अर्निंग। ठीक है, इसका मीनिंग भी समझेंगे, इसका लॉजिक भी समझेंगे, question को कैसे SOLVE करना है उसका ट्रिक भी समझेंगे। तो सबसे पहले question देख लेते हैं, फिर एक्सप्लेनेशन के दौरान ही इसका लॉजिक बताऊंगा। तो पहले यहाँ पे दिया है Yonex India Limited segmented into three division. तीन डिवीजन में ये कंपनी डिवाइड है, ABC. All were formed in the same year and now all asset have left exactly one half of their expected life. अब बोला है सेम साल में उन लोग को फॉर्म किया गया था, अब उनके पास have left with one half of their expected life, और जितने भी एसेट उनके पास बचे हैं वो अभी तक हाफ, वन हाफ मतलब हाफ बच गए हैं उनके लाइफ के हिसाब से। The top management is attempting to determine which of the division is most profitable. मतलब तीनों डिवीजन स्टार्ट किया था, एक ही साल में स्टार्ट किया था, सबको एसेट दिए गए थे। अब वो जो एसेट उन डिवीजन में यूज़ हो रहे थे उनका वैल्यू एक्सपेक्टेड लाइफ मतलब और आधे साल वो काम होंगे, मतलब उसमें जो भी एसेट यूज़ हो रहे हैं उनको सिर्फ हाफ एन आवर के लिए, half an hour, half an hour बोल रहा हूँ, हाफ ईयर के लिए ही यूज़ कर पाएंगे, क्योंकि एक्सपेक्टेड लाइफ सिर्फ हाफ ईयर बची है। तो अब टॉप मैनेजमेंट ये डिटरमाइन करना चाहता है कि भाई कौन सा डिवीजन प्रॉफिटेबल है, भाई ए से प्रॉफिट ज़्यादा हुआ, बी से हुआ, सी से हुआ कि तीनों से नहीं हुआ। तो मैनेजमेंट ये डिसाइड करना चाहती है। तो अब क्या देखना है, तो डेटा दिया गया है कि भाई तीनों डिवीजन ने ये नेट इनकम फ्रॉम टैक्सेस कमाया है 78,000, 90,000, 96,000। उसमें इन्वेस्टमेंट कितना कितना किया था, ग्रॉस बेस और नेट बेस के हिसाब से इतना इतना इन्वेस्टमेंट किया गया था। तो आप लोग बोलेंगे सर प्रॉफिटेबल तो सी लग रहा है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं होता है क्योंकि इसमें पैसा भी ज़्यादा लगा है, राइट। तो कैसे डिसाइड करेंगे, तो यहाँ पे दिया है prepare a ranking of three division using ROI और RI with capital charge of 12.5% of each division. Manager might use to assert that his he is the most profitable division. अब question कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आया, लेकिन ये समझ में आया आपको ये डिसाइड करना है कि ABC करके डिवीजन है, कौन सा डिवीजन प्रॉफिटेबल है ROI के हिसाब से और RI के हिसाब से। तो देखो कैसे SOLVE करना है, let's start. सबसे पहला ये याद रखना है आपको। सबसे पहले आपको पार्टी का नाम लिखना है। पार्टी का नाम क्या है? Yonex India limited. फिर क्या करना है, लिखो रैंकिंग बेस्ड ऑन ROI और RI। फिर तीनों डिवीजन का डिटेल लिखो, कौन से तीन डिवीजन है, ए बी सी, और यहाँ पे लिखेंगे पर्टिकुलर। ओके, तो question मैंने यहाँ पे पहले कॉपी कर लिया है। देखो ये question है। अब हम लोग को question देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पीछे जाने नहीं पड़ेगा, यहीं पे हम लोग कर सकते हैं। तो सबसे पहला क्या दिया है, सबसे पहला हम लोग निकालेंगे ROI। तो ROI क्या करना है, यहाँ पे दो इन्वेस्टमेंट दिया है आपको, ROI और RI निकालना है। तो क्या करना है, सबसे पहले इसका फॉर्मूला लिखना है। फॉर्मूला क्या है ROI का, net profit before interest and tax divided by capital employed into hundred. ठीक है, अब ये क्यों फॉर्मूला यूज़ किया, what is the logic? तो लॉजिक ये होता है, नाम से ही पता चल रहा है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। जितना भी आपने इन्वेस्टमेंट किया, जितना भी आपने इन्वेस्टमेंट किया उसके ऊपर रिटर्न कितना। अब आप कोई चीज़ में पैसा लगाते हो, पिक्चर मूवी देखने जाते हो, पाँच सौ रुपया लगाते हो, फिर पूछते मज़ा आया कि नहीं आया, तो मज़ा आना और मज़ा नहीं आना, that is the return. आई बात समझ में? ऐसे बिजनेस में पैसे लगाते हो आप, तो बिजनेस में सौ रुपया लगाया तो सौ रुपया लगाने पे आपको कितना पैसा रिटर्न आ रहा है एज ए प्रॉफिट, राइट। तो इसीलिए लेते हैं हम लोग net profit before interest and tax. अब लॉजिक क्या है कि बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स लेना, क्योंकि इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे देखना है ना, इंटरेस्ट भी भरेंगे टैक्स भी भरेंगे, लेकिन these are the most two expenses and obligation, ये तो भरना ही भरना है। इससे पहले पहले हम लोग ने कितना रिटर्न कमाया, ये तो by default interest and tax तो भरना ही पड़ता है, लेकिन हम लोग को ये देखना है कि टोटल हम लोग ने सौ रुपया लगाया तो कितना आया, इसलिए हम लोग net profit before interest and tax लेते हैं। उसको डिवाइड किससे करते हैं, कैपिटल एम्प्लॉयड। कैपिटल एम्प्लॉयड का मतलब होता है, कैपिटल मतलब पैसा जो बिजनेस में लगता है, एम्प्लॉयड मतलब लगाना। तो बिजनेस में जितना पैसा लगा, दैट इन शॉर्ट इन्वेस्टमेंट। तो जितना आपको मिला और जितना आपने लगाया उसको डिवाइड करो, इंटू हंड्रेड करो, तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आएगा। बेस्ट एग्जांपल मैं इसको एक्सप्लेनेशन देता हूँ, एकदम सिंपल एग्जांपल है, आप लोग भी एग्जाम दोगे, ठीक है। अब MCOM का है तो MCOM का कहीं एटी मार्क्स का होता है, कहीं सिक्सटी मार्क्स का, समझो हंड्रेड मार्क का पेपर है, आप अटैम्प्ट कितने मार्क का करके आते हो? मोस्टली सब लोग हंड्रेड मार्क का अटैम्प्ट करते हैं, ट्राई तो हंड्रेड का ही करते हैं ना, लेकिन आपको मिलता कितना है एग्जाम्पल के तौर पे सिक्सटी, सिक्सटी फाइव, ठीक है। तो सिक्सटी फाइव आउट ऑफ हंड्रेड ऐसा ही लिखते हैं ना, कितना मार्क्स मिला भाई आपको, तो सिक्सटी फाइव आउट ऑफ हंड्रेड बोलते हैं ऐसा। तो सेम वे में आपने हंड्रेड मार्क का अटेम्प्ट किया, मतलब हंड्रेड इन्वेस्टमेंट किया, रिटर्न कितना आया, सिक्सटी फाइव मार्क्स आया, तो परसेंटेज कितना होगा, तो sixty five divide by hundred into hundred, इसीलिए फॉर्मूला बना है। आई बात समझ में, यस और नो? तो डेरिवेशन सीख जाओगे ना तो फॉर्मूला समझने के लिए आसानी होगी। अब इसके बाद क्या करना है, एकदम सिंपल है। तो अपने पास नेट प्रॉफिट कितना है, तो सबसे पहले यहाँ पे देखो दो इन्वेस्टमेंट है, कैपिटल एम्प्लॉयड जो होता है इन्वेस्टमेंट होता है, तो एक है ग्रॉस एक है नेट। हाँ, कैपिटल एम्प्लॉयड देखो किस तरीके से निकालते हैं, यहाँ पे दिया है, दो तरीका होता है कैपिटल एम्प्लॉयड का। इधर देखो पहला वे ओन फंड और लोन फंड। ओन फंड का मतलब होता है equity share, preference share, reserves and surplus minus miscellaneous, add loans and advance, loans and debenture, इन सबको जब आप ऐड करते हो तो कैपिटल एम्प्लॉयड मिलता है। या दूसरा वे क्या है, फिक्स्ड एसेट लेने का, करंट एसेट लेने का, माइनस लाइबिलिटी करने का, तो आता है आपको कैपिटल एम्प्लॉयड। जब यही दोनों को ऐड करते हो तो उसको ग्रॉस बोलते हैं, और जब करंट लाइबिलिटी माइनस कर देते हो उसको नेट बोलते हैं। इसीलिए यहाँ पे ये दो दिया है, इन्वेस्टमेंट में ग्रॉस बुक वैल्यू और नेट बुक वैल्यू। तो दोनों के हिसाब से निकालना पड़ेगा। तो कैसे निकालना है, तो नेट प्रॉफिट तो दिया है ना अपने पास, बराबर है, नेट प्रॉफिट दिया है कितना, 78,000। पहले ग्रॉस के बेसिस पे निकालेंगे तो हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे based on gross book value. तो 78,000 मिला कितने पे, 390 पे। तो 78,000 डिवाइड बाय 390 इंटू 100, आ रही बात समझ में, परसेंटेज कितना आएगा, 20%। सेम वे में जब ये दोनों का ऐसा है तो इसका कैसे आएगा, 90 डिवाइड बाय 5 लाख इंटू 100, कितना आएगा, 18%। 96 डिवाइड बाय 6 लाख इंटू 100 कितना आएगा, 16%, बराबर है। अब इसी के बेसिस पे इसका क्या करना है, रैंकिंग करना है। तो कौन सा बेस्ट डिवीजन है, तो जो सबसे ज़्यादा है वही डिवीजन बेस्ट है। तो इसका आएगा 1, इसका आएगा 2 और इसका आएगा 3। ये परसेंटेज में नहीं है, आ रही बात समझ में, 1 2 3, क्लियर है, ठीक है। अब ये ग्रॉस है, अब नेट के हिसाब से करेंगे तो ROI, इसको मैं फ्रीज कर देता हूँ तो इसको देखने में आसानी होगी। ये ROI हो गया। अब based on net book value same formula use होने वाला है, ठीक है। तो अब 78,000 डिवाइड बाय 390 नहीं, 195 आएगा। Based on net book value बोला है ना, नेट बुक वैल्यू, तो नेट बुक वैल्यू कितना, 195। तो 78,000 डिवाइड बाय 195 इंटू 100, यहाँ पे 90 डिवाइड बाय 250 इंटू 100, 96 डिवाइड बाय 3 लाख इंटू 100, परसेंटेज आएगा 40, परसेंटेज आएगा 36, परसेंटेज आएगा 32। उसी के बेस पे क्या करना है, रैंक देना है। तो रैंक भी सेम रैंक आने वाला है, अगर आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा किसका है, 40, 36, 32। समझ में आया, यस और नो? तो ये हो गया रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। अब दूसरा क्या करना है आपको, बेस्ड ऑन RI। RI का मतलब क्या होता है, नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। ये वाला नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लेने का, रेसिडुअल अर्निंग। रेसिडुअल अर्निंग मतलब बची हुई, तो बची हुई क्या, जो आपने बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स लिया था ना, तो इंटरेस्ट भी दे दो, टैक्स भी दे दो, minus interest rate on capital employed, ये माइनस करने का, तो रेसिडुअल अर्निंग बचेगा। मतलब जो पैसा आपने बिजनेस में लगाया, 100 रुपया लगाया, वही पैसा अगर बाहर एफडी में डालते या कहीं इन्वेस्ट करते तो आपको कुछ रिटर्न मिलता कि नहीं मिलता?
आ रही बात समझ? तो उसको कैसे कंपेयर करते कि भाई मार्केट में इंटरेस्ट रेट बारह परसेंट चल रहा है, साढ़े बारह परसेंट चल रहा है, जैसे question में दिया साढ़े बारह, तो जो पैसा ये लगाया है तीन लाख नब्बे, one lakh ninety five, five lakh, two lakh fifty और छः लाख, तीन लाख, यही पैसा अगर बाहर लगाते तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट मिलता कि नहीं मिलता? तो जो भी आपका नेट प्रॉफिट रहेगा ना आफ्टर टैक्स लेने का, क्योंकि अपने को रेसिडुअल अर्निंग चाहिए, रेसिडुअल मतलब बची हुई, तो इंटरेस्ट माइनस करने का, टैक्स माइनस करने का और फिर कैपिटल एम्प्लॉयड पे ये इंटरेस्ट रेट माइनस कर देने का, तो जो भी बचेगा वो हो जाएगा आपका रेसिडुअल अर्निंग। आ रही है बात समझ में? रीड, ठीक है। तो अब इसमें कैसे SOLVE करेंगे, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक एक आइटम, इसमें तीन चार आइटम है ना, पहला दिया net profit after tax, interest rate, तो ये बिफोर दिया है तो टैक्स वैक्स दिया नहीं है, तो यही अज्यूम कर लेंगे कि यही आपका नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, ठीक है। तो कितना है, सेवेंटी एट, नाइन्टी और नाइन्टी सिक्स, तो ये तीनों लिख देंगे, बराबर है। फिर अपने को क्या चाहिए, इंटरेस्ट रेट चाहिए, तो इंटरेस्ट रेट कितना दिया है, साढ़े बारह टका दिया है ना, question में देख लो है कि नहीं। फिर इसके बाद क्या चाहिए, कैपिटल एम्प्लॉयड, कैपिटल एम्प्लॉयड हम लोग क्या करेंगे, दो दिया है तो पहले वाला ले लेंगे ग्रॉस इन्वेस्टमेंट थ्री लाख नाइन्टी, फाइव लाख और छः लाख, ये देखिए वो बराबर है। अब क्या करना है, सेवेंटी एट थाउजेंड में twelve point five percent of three lakh ninety, तो पहले इन दोनों का परसेंटेज निकालो तो कितना आता है, फोर्टी एट सेवन फिफ्टी। ये सेवेंटी एट और फोर्टी एट सेवन फिफ्टी को माइनस करो, आपको आंसर मिलेगा twenty nine thousand two fifty. ये आपका RI हो गया based on gross investment. Same way में इधर साढ़े बारह टका पाँच लाख का निकालेंगे तो आएगा sixty two five hundred, ninety और सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड को माइनस करो तो आपको आंसर मिलेगा ट्वेंटी सेवन फाइव हंड्रेड। फिर सेम वे में इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो आपको मिलेगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो ninety six minus seventy five thousand तो आपको आंसर मिलेगा इक्कीस हज़ार। अब इसी का रैंकिंग दे दो, सबसे ज़्यादा रेसिडुअल अर्निंग किसकी हो रही है, तो उनतीस हज़ार, सत्ताईस पाँच सौ, इक्कीस हज़ार, तो I think ये फर्स्ट है, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा फर्स्ट। हाँ रुपीज़ नहीं है, ये रैंकिंग है तो इसको नंबर में डालेंगे। आई बात समझ में, यस और नो। और इसका रैंकिंग होगा, पहले कौन सा आएगा, ये आएगा, तो ये सेकंड हो जाएगा और ये थर्ड हो जाएगा। समझ में आई बात? इस तरीके से रैंकिंग है, तो पंद्रह मार्क के लिए आया था। अब सेम वे में आपको नेट वाला दिखा देता हूँ, सेम जो यहाँ पे कॉपी किया है वही सब यहाँ पे करना पड़ेगा, तो देखो कॉपी कर दिया है, ठीक है। अब इसमें नेट बिफोर ये सेवेंटी एट ही रहने वाला है, नाइन्टी और नाइन्टी सिक्स ही रहने वाला है, तो देखो ये आ गया, बराबर है। अब यहाँ पे three lakh ninety, five lakh और छः लाख नहीं लिखेंगे, साढ़े बारह टका तो फिक्स है, ठीक है, अब इन्वेस्टमेंट नेट इन्वेस्टमेंट लेंगे तो नेट इन्वेस्टमेंट कितना है, one ninety five, two lakh fifty और तीन लाख। तो यहाँ पे जाके हम लोग लिख लेंगे one lakh ninety five, two lakh fifty, three lakh. फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करके अमाउंट जो आएगा वो निकाल लेंगे, तो आएगा चौबीस हज़ार थ्री सेवेंटी फाइव। यहाँ पे आएगा अमाउंट थर्टी वन टू फिफ्टी। कैसे आया, nine lakh ninety five into twelve point five percent, two lakh fifty thousand into twelve point five percent, three lakh into twelve point five percent, तो आपको आंसर आएगा ये। अब इन दोनों को माइनस करना है, इन दोनों को माइनस करना है, इन दोनों को माइनस करना है, तो ये माइनस करेंगे आप तो आपको मिलेगा fifty three six twenty five, fifty eight seven fifty, fifty eight five hundred. अब रैंकिंग दे दो, यहाँ पे भी रैंकिंग क्या होगी, सबसे ज़्यादा किसकी इनकम आ रही है, इसकी आ रही है, तो इसकी रैंक हो जाएगी सबसे बड़ी फिफ्टी एट सेवन फिफ्टी है। ठीक है, तो इसकी रैंकिंग बढ़ गई। फिर दूसरा फिफ्टी एट फाइव हंड्रेड ये को आएगा, ये आएगा, तो सेकेंड रैंकिंग इसकी हो गई और थर्ड रैंकिंग इसकी हो गई। समझ में आया? बहुत सिंपल question है, तो मैंने ट्राई किया है कि आपको पूरा समझ में आ जाए। इस तरीके से SOLVE करते हैं। आई बात समझ में? तो ये वाला अगर आया तो पंद्रह मार्क आपको ईजिली मिल जाएगा। तो आप इसको गो थ्रू करो, कुछ अभी भी कंफ्यूजन होता है तो कमेंट करके बता सकते हैं। And please like and subscribe for more videos. Thank you.